बिहार विधान सभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियों की ओर से अब चुनावी वादे सामने आने लगे हैं। राज़त की ओर से नवरात्र के पहले दिन पर घोशना पत्र जारी किया गया। अब इस लाइन में मिस्टरी गर्ल के नाम से मशहूर पुश्पम प्रिया चौधरी की पार्टी दब प्लूरल्स पार्टी भी खड़ी हो गई है। प्लूरल्स ने अपना चुनावी मैनिफेस्टो जारी किया गया है। आपको बता दें कि प्लूरल्स का ये मैनिफेस्टो सिर्फ पांच सालों के लिए नहीं बलकि इसमें 2020-2030 का पूरा खांका है। इस मैनिफेस्टो को पार्टी की ओर से आठ दिशा आठो पहर का नाम दिया गया है। पार्टी के मैनिफेस्टो में आठ पॉइंट है और इन आठ पॉइंट्स को कई सब पॉइंट्स में बाटा गया है। जिनमें घोशना पत्र के बारे में विस्तार से जानकारी दी है। अब आपको पॉइंट्स के मैनिफेस्टो की मुख्य बाते बता देते हैं। पहली आठ डेवलप्मेंट्स जोन में बिहार कारे मुख्य बाते हैं। दूसरी प्रतियक डेवलप्मेंट्स जोन में आठ अध्योगिक जोन की स्थापना। तीसरी क्रिशी को उद्योग का दर्जा। चौती हर जोन में एक लाग स्टार्ट अपह क्रिशी, उद्योग, IT, फाइन्स से संबंदित। पाँचवी हर जोन में फ्लड अन इरिगेशन सिस्टम, छठी प्रतियक जोन में लर्निंग की आठ स्टेट अफ द आठ सिक्षा केंद्र, साथवी प्रतियक वोडव पंचायत में आठ बुन्यादी इंफ्रास्ट्रक्चर, और आठवी गरीवी रेखा के नीचे के परिवा पत्र लिखा था, पत्र में उन्होंने बिहार में निस्पक्ष और भै मुक्तवातावरण में चुनाफ कराने के लिए प्रदेश में राश्टरपति शाषन लगाने की मांग की थी, पत्र में अपनी पार्टी के उमईद्वारों के साथ मिस्बीहेव और मारपीट किये जा का आरोप लगाया है